दोस्तों नमस्कार, आपके घर में हो महालक्ष्मी का प्रवेश। मैं हूं देवेश। दोस्तों रोजाना सुबह और शाम हम आपकी सेवा में छह खबरें कवर करते हैं, वो भी मजेदार ढंग से, इसलिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसी क्रम में हम चर्चा करेंगे कि भैया औरंगजेब के आगे जीत हुई है मोदी साहब की। 400 साल बाद भैया विजय प्राप्त करी है मोदी जी ने औरंगजेब के खिलाफ। साथ में भाई साहब पुतिन साहब के ऊपर अरेस्ट वारंट जारी हो गया है। क्या तमाशा ओपन हो रहा है नया वाला। तो चाइना भैया रूस को हथियार सप्लाई ऑलरेडी करने लगा है। बाइडेन बब्बा वगैरह हो अल्लाह मचाते रह गए, यहाँ तो भैया खेल हो गया खत्म। साथ में भाई साहब जो बेरोजगारी की समस्या है भारत में, वो मोदी साहब सॉल्व कर रहे हैं PM MITRA के द्वारा। ये PM MITRA क्या है चर्चा करेंगे। साथ में हमारे जो स्टूडेंट हैं और आप में से जो निवेशक हैं उनके काम के लिए वॉरेन Buffett साहब ने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात कही है भाई साहब, जो आपको सही ढंग से निवेश करने में मदद करेगी। तो ये जो घटनाक्रम है पूरा का पूरा एक से बढ़कर एक है, आपको पक्के से मजा आएगा। आनंद के साथ पूरा वीडियो देखिएगा दोस्तों, एक बार आप देखिए, वैल्यू आपको पक्के से मिलेगी। अंत तक देखिएगा वीडियो को। अब दोस्तों आज से 400 साल पहले की बात है, औरंगजेब ने अपने बड़े भाई दारा शिकोह को मरवा दिया था। क्यों मरवा दिया था? क्योंकि वो उपनिषद के बाद वेदों को उर्दू में ट्रांसलेट कर रहे थे भाई साहब। सामवेद का नंबर था, सामवेद का उर्दू ट्रांसलेशन नहीं हो पाया। तो जो काम 400 साल पहले रोक दिया गया था उसको मोदी साहब के शासनकाल में पूरा कर लिया गया है। सामवेद का उर्दू ट्रांसलेशन पूरा हो चुका है और मुस्लिम समाज के लोग ही कह रहे हैं कि भैया सामवेद को मदरसों में, स्कूलों में, सब में पढ़ाया जाना चाहिए। ये जो चीज है, ये जो ज्ञान है, ये धर्म से ऊपर है भाई साहब, सबको स्वीकार करना चाहिए, सबको लाभ मिलना चाहिए। और भैया हम तो बार बार बोलते हैं भाई साहब कि भैया आप पूरी दुनिया में चले जाइए, चाहे इस्लाम धर्म हो, चाहे क्रिश्चियनिटी हो, कोई भी धर्म हो भाई साहब, वो आपसे क्या कहेंगे कि भैया मरने के बाद जन्नत मिलेगी, मरने के बाद हेवन मिलेगा, लेकिन इस जन्म में धरती पर रहते हुए आपको स्वर्ग कैसे मिलेगा, आप पैसा कैसे कमा सकते हो? वो केवल हिंदू धर्म में ही होता है, सनातन धर्म में ही होता है। आप हमें बता दो, श्री महालक्ष्मी जी का जो कॉन्सेप्ट है वो और किस धर्म में है भाई साहब? आप दिया लेके अच्छी दुनिया छान लीजिए, बता दो आप कहाँ हैं भाई साहब। हमारे यहाँ ही है भैया विद्या लक्ष्मी, जो अष्टलक्ष्मी होती है उसी में विद्या लक्ष्मी भी है, और विद्या लक्ष्मी का ही दूसरा नाम है चार्ट महालक्ष्मी जी। भाई साहब चार्ट महालक्ष्मी जी आपको इसी जन्म में यही पैसा कमाने में मदद करती हैं भाई साहब। इसलिए भाई साहब हमें चार्ट महालक्ष्मी जी पे गौरव होना चाहिए, हमें इनका प्रचार प्रसार करना चाहिए। क्यों? कारण ये है भाई साहब, इतिहास गवाह है, हमारा ज्ञान ही अमेरिका गया, यूके गया और वहां से लौट के ही इंडिया आया। उन्होंने हमारा ज्ञान हमको बेच के पैसा कमाया है। इसलिए भैया श्री चार्ट महालक्ष्मी जी में भरोसा बरकरार रखिए और उनके मार्गदर्शन में आगे बढ़ते रहिए।
ये जो विशेषता है, ये जो लाभ है, वो आपको सिर्फ इसलिए मिल रहा है क्योंकि आप एक हिंदू हैं। अब दोस्तों ये अमेरिकी लोग भैया, यूरोपियन लोग, इनका पता नहीं भाई साहब क्या तो हिसाब किताब चल रहा है। मतलब अब भैया जी कुछ नहीं हुआ तो पुतिन साहब के खिलाफ अरेस्ट वारंट जारी करवा दिया। और किया किससे है? ICC भैया, इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट। अरे भैया इनका ज्यूरिसडिक्शन है भी कि नहीं है? अरे भैया वो मूवी आई थी डार्क नाइट 2008 में, जोकर वाली, शायद आपने देखी भी हो। उसका उसका एक डायलॉग है कि बैटमैन हैज नो ज्यूरिसडिक्शन। मतलब क्या ये बैटमैन है? बैटमैन का कोई ज्यूरिसडिक्शन नहीं था क्या? इसका भी कोई ज्यूरिसडिक्शन नहीं है? मतलब क्या ये रूस में जाके पुतिन साहब को गिरफ्तार कर सकता है? है इनमें इतनी दम? भैया जी इनको कोई मानता जानता है नहीं, अरेस्ट वारंट जारी कर रहे हैं। भैया रूस ने तो 2021 में ही करनी काट ली थी इस संगठन से, साइन करके पीछे हट गए थे। और रूस छोड़ो भैया, रूस छोड़ो आप, अमेरिका भी इसका जो है सिग्नेटरी मेंबर था, लेकिन उन्होंने सिग्नेचर वापस ले लिया, अमेरिका तक पीछे हट गया भैया जी। सिर्फ यूरोपियन देश हैं, कुछ अफ्रीका ऑस्ट्रेलिया वगैरह हैं, वो इसके मेंबर हैं, तो वहां कोरोना अरेस्ट वारंट जारी पुतिन के खिलाफ तुम जारी करके क्या उखाड़ लोगे भैया जी? हमारी समझ के परे हैं। हाँ, आपको युद्ध के मैदान में आप जीत नहीं पा रहे, आपको अखबारी जंग लड़ना है तो भैया लड़ते रहो अखबारों में, प्रोपेगेंडा चल रहा है भैया जी, ऑर्डर जारी कर, करते रहो भैया जी, कुछ नहीं होने वाला है इससे भैया जी। सब जो है हाथी के दांत हैं दिखाने वाले, खाने के दांत तो भाई साहब देख लो ये चल रहा है भाई साहब। बाइडेन बब्बा ने बहुत कोशिश कर ली कि हो हल्ला हम मचाएंगे तो जो है चीन जो है हथियार सप्लाई नहीं करेगा। अरे तुम जो है आसमान में तारे गिनते रह गए, देख लो आप असलियत में उन्होंने हथियार सप्लाई कर दिए हैं। और कैसे किए हैं, उन्होंने लिख दिया भाई साहब कि हम तो हंटिंग राइफल एक्सपोर्ट कर रहे हैं, इन राइफल का इस्तेमाल शिकार करने में किया जाएगा। अरे भैया जी तो असली हथियार हैं, इनका इस्तेमाल तो खुद चीन के सैनिक करते हैं भैया जी। तो पूरी संभावना है कि रूस भी इनका इस्तेमाल कर रहा होगा यूक्रेन के युद्ध में, ना सिर्फ राइफल जो कि हजारों की संख्या में भेजी है, बल्कि ड्रोन के, मिसाइल के, हवाई जहाज के सबके कंपोनेंट चीन ने भेजे हैं। अब हुआ क्या, ये बिल्ली जो है आ गई बाहर, तभी आप देख रहे होगे आजकल टिकटॉक पे बहुत गर्मी निकाल रहा है अमेरिका। मतलब देखो आप हथियारों में मात खाए हैं तो भड़ास निकाल रहा है टिकटॉक को बैन करके। मतलब टाइम पास, लड़ने का तरीका भी नहीं आता इनको। मतलब किसे अपनी जनता को बेवकूफ बना रहे हो, खुद को बेवकूफ बना रहे हो भैया जी। अरे भैया हमने कहा शी जिनपिंग पर इन कदमों का रत्ती भर प्रभाव नहीं पड़ेगा भाई साहब, आपको जो करना हो इस तरीके से भैया जी चिटपिटी चला रहे हैं बच्चों की, चिटपिटी चलाने से भैया आवाज होगी क्या? बच्चे भी नहीं डरते चिटपिटी से। तो अब दोस्तों ये बात कही जाती है, एक हद तक सही भी है कि मोदी शासनकाल में जॉब्स ज्यादा पैदा नहीं हुए, बेरोजगारी की समस्या जस की तस है। तो उसको सॉल्व करने के लिए भाई साहब एक दो नहीं सात टेक्सटाइल पार्क आ रहे हैं, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश। हमारा राज्य है मध्य प्रदेश, तो मध्य प्रदेश में भी आ रहा है भाई साहब, बहुत बहुत धन्यवाद भैया जी। सारे राज्य लाइन में लगे थे तब जाके इन सात राज्यों का चुनाव हुआ है। ये टेक्सटाइल पार्क क्या है भैया जी, इनमें क्या होगा, कपास एंट्री मारेगा और जो है फाइनल रेडीमेड कपड़ा बाहर निकलेगा भाई साहब, सीधा कपड़ा एक्सपोर्ट किया जाएगा इनसे दुनिया भर में। और देखिए भाई साहब 4500 करोड़ का भैया जी खर्चा होना है और भाई साहब प्रत्येक पार्क से एक लाख निकलेंगे डायरेक्ट जॉब, दो लाख निकलेंगे इनडायरेक्ट जॉब, मतलब तीन लाख जॉब निकलेंगे एक पार्क से। सात पार्क है तो इक्कीस लाख जॉब निकल सकते हैं। अरे हमने कहा इक्कीस नहीं तो पंद्रह लाख भी निकल जाए तो क्या बुरे हैं भैया जी। मतलब ये जो समस्या है हमारी बेरोजगारी की, वो सॉल्व करने में ये टेक्सटाइल पार्क मददगार साबित होंगे। लेकिन हमारा एक पॉइंट ये है कि भैया फ्री ट्रेड एग्रीमेंट जल्दी से जल्दी कीजिए यूरोप और अमेरिका के देशों के साथ, ताकि वहां हमारे कपड़ों को बिल्कुल ड्यूटी फ्री एक्सेस मिल सके जो कि बांग्लादेश के कपड़ों को मिलती है। तभी हमारे कपड़े वहां के लोग खरीदेंगे, बिकेंगे हमारे कपड़े। इसलिए ये एफटीए जल्दी से जल्दी होना चाहिए, एटलीस्ट कपड़ों को लेकर तो ड्यूटी फ्री एक्सेस ले लो भैया जी, तभी मजा आएगा भाई साहब। इसी बीच दोस्तों सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी आई थी भैया जी भारत में, सफल भी रही है, काम चल रहा है क्रिप्टो का कबाड़ा करने के लिए आई है, क्रिप्टो का रिप्लेसमेंट है भाई साहब। बस अंतर यह है कि इसके पीछे आरबीआई खड़ी हुई है। तो देख लो हमारा आरबीआई कितने आगे है। अभी अमेरिका में तो ये सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी आई भी नहीं है, हमारे यहाँ तो आरबीआई ने यूएई के साथ एग्रीमेंट भी कर लिया है। मतलब अब क्रॉस बॉर्डर ट्रांजैक्शन होंगे सेंट्रल बैंक डिजिटल करेंसी के द्वारा। और दोस्तों आपको पता है खाड़ी से भारत बहुत पैसा आता है, बहुत पैसा आता है, तो वो पैसा इसी डिजिटल करेंसी के जरिए आ सकता है भारत में। तो हम जो है डॉलर को इस प्रकार द्वंद्व में हराएंगे भैया। इससे ना सिर्फ डिजिटल करेंसी बल्कि हमारा रुपया भी मजबूत हो रहा है। हम ना सिर्फ डॉलर पर अपनी निर्भरता को खत्म कर रहे हैं, बल्कि टेक्नोलॉजी के माध्यम से हम पूरी दुनिया को एक नया रास्ता दिखा रहे हैं कि भैया जी यही तरीका है आगे बढ़ने का। और देख लो अब तो कोलेबोरेशन चालू हो गया भैया दूसरे देशों के साथ। अब दोस्तों आप में से जो हमारे स्टूडेंट्स हैं उन्होंने पढ़ाया है कि आपको भैया सिर्फ पंद्रह मिनट देने हैं। अगर आप शॉर्ट टर्म निवेशक हो तो आपको पर डे आपको पंद्रह मिनट देने हैं। अगर आप मीडियम टर्म निवेशक हो तो आपको हर सप्ताह में पंद्रह मिनट देने हैं। यदि आप लॉन्ग टर्म निवेशक हो तो आपको हर महीने पंद्रह मिनट देने हैं, इससे ज्यादा समय नहीं देना है। और भैया अब हम नहीं कह रहे, स्वयं वॉरेन Buffett ने बर्कशायर हैथवे की रिपोर्ट में लिखा है कि भैया जी जो लोग घड़ी घड़ी मोबाइल देखते रहते हैं, सोशल मीडिया में बड़े बड़े एक्सपर्ट्स का मुंह देखते रहते हैं, ट्विटर पे, फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे, यूट्यूब पर ये स्टॉक वो स्टॉक की खबरें पढ़ते रहते हैं, इस बात की संभावना बहुत अधिक है कि वो निवेशक नहीं है, जुआरी हैं, जुआरी हैं। वो शेयर मार्केट में निवेश नहीं कर रहे, सट्टेबाजी कर रहे हैं, जुआ खेल रहे हैं। निवेशक की पहली पहचान होती है कि वो शांति से इन्वेस्ट करके बैठता है। यदि आप शांति से चैन से नहीं बैठ पा रहे, वीकेंड आपका नहीं कट रहा है, छुट्टियों का आप एंजॉयमेंट नहीं ले पा रहे, तो आप इन्वेस्टर नहीं हैं, आप सट्टेबाज हैं, पंटर हैं, जुआरी हैं। और दोस्तों हम तो भैया जी आपको बताए हुए हैं कि भैया जी जिस तरह बचपन में वो कहानी चलती है ना कि खरगोश के सामने हमेशा कछुआ जीता था जंगल में, तो भैया जी शेयर मार्केट में भी यही होता है। शेयर मार्केट की जंगल में भी जीतेगा तो केवल कछुआ, जो दिन में बहुत तेजी से दौड़ने के चक्कर में, बहुत तेजी से पैसा कमाने के चक्कर में खरगोश बनते हैं भैया जी, उनका पैसा नहीं बनता। वो जंगल में भी हारते हैं, शेयर मार्केट में भी हारते हैं। और आपको हमारी बात नहीं मानना तो भैया वॉरेन Buffett की बात तो मान लो, वो तो दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं, सबसे बढ़िया निवेशक हैं। तो उन्होंने भी वही कहा है जो हमने आपको Atmanirbhar Investor Course में दो साल पहले पढ़ा दिया है भाई साहब। इसलिए इन्वेस्टर कोर्स में आपको जो ज्ञान मिला है उसका दामन थामे रखिए और श्री चार्ट महालक्ष्मी के मार्गदर्शन में आगे बढ़ते रहिए। पैसा आपके ऊपर पक्के से बरसेगा, निश्चिंत रहिएगा। अब दोस्तों आपने बाजीराव मस्तानी तो आपने देखी होगी, लेकिन आपके ध्यान में हो शायद मस्तानी बाई कहाँ की थी? वो बुंदेलखंड की बेटी थी और हम भी भैया बुंदेलखंड के हैं, बुंदेलखंड के बेटे हैं। इसलिए भाई साहब हमारा विशेष लगाव है पेशवा बाजीराव से, क्योंकि उन्होंने भैया मोहम्मद बंगश की फौज से बुंदेलखंड को बचाया था और युद्ध के मैदान पे मस्तानी ने उनकी जान बचाई थी बाजीराव की। इसलिए भाई साहब ध्यान दीजिए, अगर बाजीराव साहब दिल्ली तक हमला कर पाए, लाहौर तक मराठा साम्राज्य का ध्वज लहरा पाए, तो उसके पीछे मस्तानी बाई का योगदान था। अगर वो जान ना बचाती बाजीराव की युद्ध के मैदान में तो कैसे फतेह हासिल कर पाते वो। लेकिन बड़ी बात क्या है कि भैया बाजीराव की ये जो स्ट्रेटजी है जिससे उन्होंने मुगलों को छठी का दूध याद दिला दिया था, वो स्ट्रेटजी शेयर मार्केट में भी चलती नहीं, दौड़ती है भाई साहब। कैसे काम करेगी भैया मार्केट में, तो वो हम सिखा देंगे Atmanirbhar Investor Course के माध्यम से। साथ में भाई साहब शेयर मार्केट में उतार चढ़ाव चलता रहता है, कभी भैया दाम ऊपर चढ़ते हैं, कभी नीचे गिरते हैं, कभी वहीं टिके रहते हैं। तो हर स्थिति में आपका पैसा बनता रहे और आपके पेट का पानी ना हिले। वो कैसे होगा भैया? वो होगा आचार्य चाणक्य की हेजिंग स्ट्रेटजी के दम पे, जिसके बल पे आचार्य चाणक्य ने सिकंदर, सेल्यूकस, धनानंद तीनों को हराया था भाई साहब। तो भैया शेयर मार्केट में भी चलेगी वो स्ट्रेटजी मक्खन की तरह। वो स्ट्रेटजी हमने पढ़ाई है अपने course Atmanirbhar futures and Atmanirbhar option course के माध्यम से। जो कोर्स आपको पसंद है उसे ज्वाइन करने के लिए लिंक मिल जाएगी आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, क्लिक करके ज्वाइन कर लीजिएगा। तीनों कोर्स, जी हाँ दोस्तों, तीनों कोर्स एक से बढ़कर एक हैं, आपको बना देंगे सबसे बड़ा। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय श्री राम।